नमस्कार, agri मॉर्निंग Podcast में आपका स्वागत है। आज 22 सितंबर। कल के सेशन में हमने देखा आधे परसेंट की तेजी के साथ agri डेस्क में मार्केट 1149 के करीब क्लोज होता हुआ दिखाई दिया, जो कहीं ना कहीं संकेत देता है कि agri डेस्क में तेजी है। agri डेस्क की तेजी के चलते हम पूरे ही कमोडिटी काउंटर में agri के अंदर एक रिकवरी आते हुए देखा। बट आज के सेशन में हमने देखा कि 1150 के ऊपर प्राइसेस बिल्कुल सस्टेन नहीं कर पा रहा है, तो पॉसिबिलिटी एक पुल बैक देख पाए जो करीबन 1128 1130 के करीब का हो सकता है। agri डेस्क में पुल बैक आता है तो इसका मतलब बाकी कमोडिटीज में भी आज गिरावट का रुख रहेगा। सबसे पहले अगर हम एडिबल ऑयल पैक की बात करें तो कल Soyabean में आधे परसेंट की गिरावट, रिफाइंड सोया ऑयल में 1.5%, 1.25% की गिरावट, मस्टर्ड सुस्त रहा जबकि कैस्टर में आधे परसेंट की तेजी के साथ मार्केट क्लोज होता हुआ दिखाई दिया। वहीं मसालों के अंदर अभी भी बिकवाली जारी है। हल्दी में 1.75% की गिरावट, जीरे में 1.75% की गिरावट, धनिया में आधे परसेंट से थोड़ा सा कम गिरावट का रुख ही मार्केट में बना हुआ दिखाई दे रहा है। चने में रिकवरी की कोशिश जरूर की, बट जैसे हमने पहले भी कहा कि 5100 से 5200 के बीच में ही प्राइसेस ट्रैक करते हुए दिखेंगे। वहीं कॉटन सीड ऑयल केक में भी मार्केट सुस्त रेंज में ही रहा। गवार सीड गवार गम में 1.25% की गिरावट थी। जिस ढंग से क्रूड में गिरावट थी उसका एक सेंटिमेंटल इंपैक्ट गवार सीड गवार गम में भी पड़ता हुआ दिखाई दिया। और ओवरऑल हमने जिस ढंग से agri डेस्क में देखा कि हाई लेवल से बिकवाली थी, वो कहीं ना कहीं पूरे ही agri पैक पे हावी होता हुआ दिखाई दिया। रिफाइंड सोया ऑयल के साथ साथ सीपीओ में भी कल हमने 1.75% की गिरावट देखी और प्राइस 800 का जो माइटी लेवल था वो तोड़कर नीचे बंद होता हुआ दिखाई दिया, जिसके चलते हमें लगता है अगले कुछ सेशन में एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने मिल सकती है। चार्टिकली बात करें तो Menthaoil लॉन्ग टर्म में अभी भी अच्छा लगता है, बट शॉर्ट टर्म में अगर हम बात करें तो प्राइसेस में दबाव बना हुआ है जो 930 से 928 तक का लेवल दिखा सकता है, बट ये लेवल से फिर से बाउंस कभी भी आ सकता है। कॉटन की बात करें, प्राइसेस एक सीमित दायरे में है। 18,100 का लेवल तोड़ने पे ही हम बड़ी तेजी देख पाएंगे। फंडामेंटल मजबूत है, अदरवाइज प्राइसेस 18,100 से लेकर 17,700 के बीच में ही ट्रेड करेगा। वहीं कॉटन सीड ऑयल केक में अभी भी बिकवाली जारी है। 1800 का लेवल तोड़ने पे फ्रेश गिरावट मिलेगी, अदरवाइज प्राइसेस 1800 से लेकर 1840 के दायरे में ही ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। अधिक जानकारी के लिए आप हमारा YouTube channel subscribe कीजिए। इस चैनल में हम आप तक इक्विटी, कमोडिटी और करेंसी के अपडेट लाते रहेंगे। धन्यवाद।